दोस्तों, इनकम टैक्स ने saving और current bankaccount खाते के cashdeposit करने की limit बताई है। हाल ही में देखें तो इनकम टैक्स विभाग ने नगद लेन देन के लिए कुछ नियम बना दिए हैं और इसमें सुधार का प्रयास किया है। ये नियम कर चोरी, मनी लॉन्ड्रिंग जैसी गतिविधियाँ होती है, उनको कैसे रोका जा सके। तो दोस्तों, ये समझना व्यापार के लिए और व्यक्ति के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि saving खाते में और current खाते में limit क्या है वह हम देखेंगे। जो नगद सीमा है वह इनकम टैक्स विभाग द्वारा लागू की जाती है। ये limit saving और current खाते पर लगाई जाती है। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो दोस्तों पहले आप Subscribe कर दीजिए। इससे क्या होगा, आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे और हमारी हेल्प हो जाएगी। तो दोस्तों, जो व्यक्ति अपने savingaccount में 10 लाख या उससे ज़्यादा का cash जमा करता है और current account में 50 लाख रुपए या उससे ज़्यादा जमा करता है तो bank द्वारा ये सूचना इनकम टैक्स विभाग को दी जाती है। दोस्तों, जो saving की limit है उस पर मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, हमारे चैनल पर भी है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, हम बात करें अब current account की। तो दोस्तों, current account में cashdeposit करने की जो limit है वह 50 लाख रुपए तक रखी गई है। खास तौर पर current account की ज़रूरत तब पड़ती है जब आप कोई बिजनेस करते हैं, इसलिए दोस्तों savingaccount से ज़्यादा limit current account की रखी गई है, क्योंकि current account एक बिजनेस अकाउंट होता है। अगर आप current account में 50 लाख रुपए तक cash जमा करवाते हैं तो उस पर आपको छूट मिलती है, और अगर आप current account में 50 लाख से ज़्यादा cash जमा करा देते हैं तो आप पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की कार्रवाई हो सकती है, उनके नोटिस भी मिल सकते हैं। तो दोस्तों, current और saving खाते के अलावा और भी कई ट्रांजैक्शन है जिनका ध्यान नहीं रखने पर आप पर टैक्स लग सकता है। अब बात करेंगे हम दोस्तों cash विड्रॉल की। जब आप अपने saving या current account से cash विड्रॉल करते हैं तो उसकी क्या limit है। अगर आप bank से cash विड्रॉल करते हैं तो सेक्शन 194 एन के तहत 1 करोड़ से ज़्यादा cash विड्रॉल किया जाता है तो 2% से आपका टीडीएस काटा जाएगा। अगर किसी व्यक्ति ने पिछले 3 साल की रिटर्न दाखिल नहीं की तो उस पर 20 लाख से अधिक cash विड्रॉल करने पर 2% टीडीएस काटा जाएगा और 1 करोड़ से ज़्यादा ये जो रेट है वो 5% हो जाएगी, यानी कि 5% से टीडीएस आपका काटा जाएगा cash विड्रॉल करने पर, और काटी गई राशि आयकर दायित्व के विरुद्ध जमा कर दी जाती है। I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रहा होगा। तो इस वीडियो को Share करिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो दोस्तों आप Subscribe ज़रूर करें।